नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए एक बार फिर से आज दिन भर की तमाम बड़ी और मुख्य खबरें लेकर के आया हूं, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि बिहार के बाद बीजेपी को इस राज्य में भी लगने जा रहा है बड़ा झटका, समर्थन वापसी की तैयारी में जेडीयू। तो वहीं दूसरी बड़ी खबर में बात करेंगे, सुप्रीम कोर्ट ने खारिज की राफेल मामले में स्वतंत्र जांच की मांग वाली याचिका, कही ये बड़ी बात। तो वहीं हम बात करेंगे कि हाईकोर्ट की टिप्पणी, ज्ञानवापी राष्ट्रीय महत्व का मसला, केंद्र व राज्य सरकार के जवाब गंभीर नहीं हैं। तो वहीं मैं आपको बताऊंगा, ईदगाह मैदान में विराजेंगे बप्पा, कर्नाटक हाईकोर्ट ने दी गणेश पूजा की मंजूरी, देर रात सुनाया फैसला। तो वहीं दोस्तों मैं आपको बताऊंगा, जुम्मे से पहले हरिद्वार जेल में कर दूंगा सरेंडर, जितेंद्र त्यागी ने किया है बड़ा ऐलान। तो वहीं दोस्तों मैं आपको बताऊंगा, दिग्विजय सिंह के खिलाफ वारंट जारी, बीजेपी और बजरंग दल पर विवादित टिप्पणी करने का मामला। तो ये ऐसी तमाम बड़ी खबरें हैं, इसलिए आप सभी हमारी वीडियो को अंत तक देखिएगा। साथ ही आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करके शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए बात करते हैं सीधे पहली बड़ी खबर से। सुप्रीम कोर्ट ने खारिज की राफेल मामले में स्वतंत्र जांच की मांग वाली याचिका, कही ये बड़ी बात। सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को राफेल मामले की कोर्ट की निगरानी में स्वतंत्र जांच की नई याचिका को खारिज कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने फ्रांसीसी एजेंसी की रिपोर्ट के आधार पर राफेल सौदे की जांच की मांग वाली जनहित याचिका पर सुनवाई से इनकार किया है। बता दें कि याचिका राफेल की खरीद में भ्रष्टाचार को लेकर फ्रांसीसी पोर्ट के दावे को लेकर दाखिल की गई थी। याचिका में अदालत की निगरानी में स्वतंत्र जांच के आदेश की मांग भी की गई थी। चलिए इसी के साथ चलेंगे सीधे एक और बड़ी खबर की तरफ। आप देख सकते हैं वन इंडिया हिंदी ने खबर को छापा है, बिहार के बाद बीजेपी को इस राज्य में भी लगने जा रहा है बड़ा झटका, समर्थन वापसी की तैयारी में जेडीयू। जी हां, बिहार के अलावा एक और राज्य है जहां भाजपा की सरकार को नीतीश कुमार की पार्टी जनता दल का समर्थन हासिल है। बिहार में नीतीश भाजपा को गच्चा दे चुके हैं। अब अगले राज्य में भी जेडीयू बीजेपी सरकार से समर्थन वापसी की तैयारी में जुटी हुई है। ये राज्य है पूर्वोत्तर का मणिपुर। यहाँ मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह की सरकार को जेडीयू के विधायकों का भी समर्थन हासिल है। लेकिन बिहार के राजनीतिक घटनाक्रम को देखने के बाद जेडीयू की प्रदेश इकाई ने वहां भी बीजेपी से नाता तोड़ने की तैयारी कर ली है और अगले महीने के पहले हफ्ते में इस पर पार्टी नेतृत्व की मुहर लगने की भी संभावना है। यानी कि बीजेपी को सीधे-सीधे एक और झटका लगते दिख रहा है। चलिए बात करेंगे इसी के साथ सीधे एक और बड़ी खबर की। हाई कोर्ट की टिप्पणी, ज्ञानवापी राष्ट्रीय महत्व का मसला, केंद्र व राज्य सरकार के जवाब गंभीर नहीं। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने ज्ञानवापी मंदिर मस्जिद विवादित परिसर का सर्वे कराने संबंधी वाराणसी की अधीनस्थ अदालत के अंतरिम आदेश पर लगाई गई रोक की अवधि 30 सितंबर 2022 तक बढ़ा दी है।
कोर्ट ने केंद्र और राज्य सरकार पर टिप्पणी भी की है। ये राष्ट्रीय महत्व का मसला है, जिन पर उनका हलफनामा गंभीर है। राज्य सरकार ने तो पैरा तीन से लेकर सैंतालीस तक में सिर्फ दो शब्द में नो कमेंट लिखा है। बता दें, ज्ञानवापी मंदिर मस्जिद मामले में मंगलवार को हुई सुनवाई के दौरान मंदिर पक्ष की तरफ से पूरक जवाबी हलफनामा दाखिल किया गया। याची अधिवक्ता ने इसका जवाब दाखिल करने के लिए 10 दिन का समय मांगा है। चलिए बात करेंगे इसी के साथ सीधे एक और बड़ी खबर की। ईदगाह मैदान में विराजेंगे बप्पा। कर्नाटक हाई कोर्ट ने दी गणेश पूजा की मंजूरी, देर रात सुनाया है फैसला। जी हां, कर्नाटक के बेंगलुरु शहर में हुबली धारवाड़ स्थित ईदगाह मैदान में बुधवार को गणपति बप्पा विराज सकेंगे। आप यहां खबर देख सकते हैं, टाइम्स now नव भारत ने छापा है। वहां गणेश चतुर्थी के जश्न के दौरान पूजा पाठ भी होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि मंगलवार को कर्नाटक हाईकोर्ट ने अपने फैसले को बरकरार रखा और वहां गणेश उत्सव को मंजूरी दे दी। हाईकोर्ट ने देर रात सुनवाई के दौरान गणेश चतुर्थी के जश्न की अनुमति को चुनौती देने वाली याचिका को खारिज कर दिया। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने इससे पहले वहां गणेश उत्सव मनाने की अनुमति देने से इनकार कर दिया था। साथ ही आदेश दिया था कि उस जगह पर दोनों पक्ष यथास्थिति बनाए रखें। टॉप कोर्ट ने आगे बताया कि बीते 200 सालों में ईदगाह मैदान में गणेश चतुर्थी का ऐसा कोई समारोह नहीं हुआ है। इस दौरान उसने मामले के पक्षों से विवादों के निपटारे के लिए कर्नाटक हाईकोर्ट का रुख करने के लिए भी कहा था। चलिए इसके साथ मैं आप सभी को लेकर चलता हूं सीधे एक और बड़ी खबर की तरफ। जुम्मे से पहले हरिद्वार जेल में कर दूंगा सरेंडर, जितेंद्र त्यागी ने किया बड़ा ऐलान। हरिद्वार धर्म संसद के चलते मुस्लिमों के विरुद्ध दिए नफरती भाषण के मामले में अपराधी जितेंद्र त्यागी ने वीडियो पोस्ट किया है। उनका कहना है कि सर्वोच्च न्यायालय के आदेश का मैं पालन करता हूं। मैं जुम्मे से पहले हरिद्वार जेल में आत्मसमर्पण कर दूंगा। उन्होंने कहा कि इस मामले में जिन भी व्यक्तियों पर शिकायत दर्ज की गई थी उन सबकी जमानत हो चुकी है। मैं बेकसूर हूं, मुझे उम्मीद है कि मुझे भी न्याय प्राप्त होगा। बता दें कि सर्वोच्च न्यायालय ने सोमवार को जितेंद्र नारायण त्यागी को 2 सितंबर तक सरेंडर करने के निर्देश दिए थे। त्यागी जो सनातन धर्म अपनाने से पहले वसीम रिजवी के नाम से पहचाने जाते थे। बता दें मई को त्यागी को स्वास्थ्य आधार पर 3 महीने की जमानत दी गई थी। चलिए इसी के साथ मैं आप सभी को लेकर चलता हूं सीधे एक और बड़ी खबर की तरफ। दिग्विजय सिंह के खिलाफ वारंट जारी, बीजेपी और बजरंग दल पर विवादित टिप्पणी करने का मामला। आप देख सकते हैं लाइव हिंदुस्तान ने खबर को छापा है। ग्वालियर जिला एवं सत्र न्यायालय ने अवमानना के एक मामले में पूर्व मुख्यमंत्री और राज्यसभा के सांसद दिग्विजय सिंह के खिलाफ जमानती वारंट जारी किया है। इससे पहले यह याचिका 23 जुलाई को सुनवाई में रखी गई थी, लेकिन कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह की तरफ से बताया गया कि वो राजनीतिक व्यवस्था के कारण आने में असमर्थ हैं। इस पर उनके विरोधी पक्ष के अधिवक्ता अवधेश ने अपनी आपत्ति दर्ज कराई थी।
जिस पर सुनवाई करते हुए पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह को कोर्ट ने जमानती वारंट से तलब किया है। गौरतलब है कि पूर्व में हुए उपचुनाव में भिंड में दिग्विजय सिंह ने बजरंग दल और भाजपा की लोगों के खिलाफ विवादित टिप्पणी की थी। पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह ने बजरंग दल और बीजेपी के समर्थकों को लेकर कहा था कि सभी देश विरोधी गतिविधियों में संलिप्त हैं और अलकायदा का जासूस तक बता दिया था। इसे लेकर ग्वालियर के एक अधिवक्ता ने मानहानि का मुकदमा दायर करने के लिए निजी इस्तगासा दायर कर दिया था। चलिए इसी के साथ मैं आप सभी को लेकर चलता हूं सीधे एक और बड़ी खबर की तरफ। धर्म संसद मामला, भड़काऊ भाषण के आरोपी जितेंद्र त्यागी 2 सितंबर तक सरेंडर करें, कोर्ट ने दिया बड़ा बयान। जी हां, आपको बता दें जितेंद्र त्यागी की परेशानी जो है वो कम होने का नाम नहीं ले रही है। उच्चतम न्यायालय ने मुसलमानों के खिलाफ कथित भड़काऊ भाषण से जुड़े हरिद्वार धर्म संसद मामले के आरोपी जितेंद्र नारायण त्यागी को सोमवार को 2 सितंबर तक आत्मसमर्पण करने का निर्देश दिया। पहले वसीम रिजवी के नाम से जाने जाने वाले त्यागी फिलहाल चिकित्सकीय आधार पर जमानत पर हैं। जस्टिस अजय रस्तोगी और जस्टिस बीबी नागरत्ना की पीठ ने चिकित्सकीय आधार पर पहले दी गई जमानत की अवधि बढ़ाने से इनकार करते हुए कहा कि वो त्यागी द्वारा दायर नियमित जमानत याचिका पर 9 सितंबर को विचार करेगी। पीठ ने त्यागी के वकील से कहा, उन्हें राहत देने का कोई कारण नहीं है, उनके खिलाफ कई मामले लंबित हैं, उन्हें आत्मसमर्पण करने के लिए कहें। शीर्ष अदालत ने 17 मई को त्यागी को चिकित्सकीय आधार पर 3 महीने की अंतरिम जमानत दी थी और उन्हें ये हलफनामा देने का निर्देश दिया था कि वो कोई नफरती भाषण नहीं देंगे। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।